विछले कुछ दिनों से कस्रावदेवं आसपास के शेटरों में दो पहिया वाहन चोरी की घटाएं लगातार बढ़ती जा रही थी जिसको लेकर शेटर के लोगों में भैव व्याप्त हो रहा था लगातार चोरी की घटनाओं से पुलीस प्रश्यासन भी परिशान था आये दिन वाहन चोरी की रिपोर्ट दर्ज हो रही थी जिसको लेकर पुलीस अधिक्षक खरगोन शेलेंदर से चोहान ने अधिरिक पुलीस अधिक्षक जितेंदर पवारेवों अधिरिक पुलीस अधि चेकिंग की जा रही थी जिसके चलते वाहन चेकिंग के दोरान एक व्यक्ति से मोटर सैकल के सम्मनित दस्ताविच नहीं मिलने पर पुलीस को शक हुआ पुछे जाने पर उस व्यक्ति ने अपना नाम फिरोज घान जाती मुसल्मान उम्र 25 वर्शी निवासी मरदाना बताया पुलीस ने जब गहन पुश्ताच की तो चोरी के राज खुलते गए साथी पीरो ने अपने अन्य साथियों के नाम भी बताया जिसमें पपो के साथ रागरे में पीपल गोर में वहन चोरी करना कबूल किया और उन्हें की निशान देही पर पुलीस ने आरूपी के पास से 12 मोटर सैकल जब्त की जिनकी कीमत लगबग 5 लाग बताये गए इसके अलावा अभी अनुसंदान जारी है इसमें एक वेक्ति अभी फरार है जो धनगाओं धाना धनगाओं जिला कंडवा का है और वो जब राउंड अप होगा तो उसे और अधिक अन्य वहन मिलने की संभाव दो अधिक तर वाहनों की चोरी को अंजाम किस प्रकास देते यह मॉडस ओपरेंडी इनकी जो रहती थी यह एक तो ताला तोड़के जो हैंडल लॉक होता है और उसके आज इसको डायरेक्ट फ्लक्क स्टार्ट करके यह स्टार्ट कर लेते थे और यह लेके और यह डम करके रखते थे अभी इन्होंने जो है पांच मोटर साइकल अपन चेत्र का वहां पर चुपाएंगे रखी थी दो मोटर साइकल जैसा की बताया गया है कि वहां घंडवा जिले के अटूद ग्राम जो धनगाओं थाने में हैं वहां से बरामत कि शेश मोटर साइकले भी जो है वह पपू नाम का जो आरूती है उससे बरामत कि जो लॉंदी खर्बोन जिले में इसके पहले भी थाना भगवानपूरा में लगवाग 10 घूर मूल्य की मोटर साइकले बरामत हुई है कोतवाली में हुई है भीकन गाओं ठाने में हुई है थाना च्तर में सनावत थाना चेत्र में हुई है बढ़वा थाना चेत्र में हुई है और कसरावद में पूरो में हमने बड़ी संक्या में लेकिन अभी विगत कुछ महां में ये अब तक की बड़ी कारवई है विगत चार महां में ये अभी हमारी एक अच्छी सफ़ाइब कसरावद चब्रार पठा की ये रिपोर्ट